आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि loan write off क्या होता है, क्यों ये loan write off किया जाता है और कौन-कौन से banks mainly loan write off किए हैं in the last financial year of 2024। तो चलिए जान लेते हैं पहले loan write off होता क्या है। तो बेसिकली हम लोग जानते हैं कि बैंक्स लेंड करता है पैसा लोगों को for their needs, be it for their business और be it their personal loans और what ever it is. वहां पर ही दो सिचुएशन आता है, आइदर लोग loan रिपे कर देते हैं time to time and they repay the entire amount fully. दूसरा केस है कि लोग रिटर्न नहीं कर पाते हैं because of the financial condition और whatever may be the case. तो उसके कारण if the borrower does not pay back, अगर पे बैक नहीं कर पाता है then the money has been lent, जो, जो मनी लेंड किया हुआ है उस, वो बन जाता है NPA, that means non performing assets. इसका टर्म बोलते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, एनपीए। तो जब ये लोग पैसा नहीं दे पाते हैं तो जो बैंक्स है वो ट्राई करते हैं पैसा वापस लेने के लिए, बट कभी-कभार पैसा नहीं ले पाते हैं because the person who has already taken the loan, उनका हालत इतना खराब होकर रखता है कि they have no money to give back the loans. और मे बी द केस बहुत अगर अल्ट्रा एच एन आई पीपल हुआ, ठीक है, loan लेके भाग गए, देश, देश छोड़ के, कंट्री छोड़ के भाग गए, ठीक है, कंट्री छोड़ के, बहुत सारे केसेस हैं, अ, इंडिया में कि लोग बहुत सा-, ज़्यादा loan लेके कंट्री छोड़ दिए हैं। तो उन सब केसेस में loan माफ किया जाता है and those becomes non performing assets. यहाँ पे बोल रहा है, अ, when it is too hard to recover the money lender may choose to move on. तो कोई फायदा नहीं है और परस्यू करने का, क्योंकि, अ, बैंक्स को पता लग जाता है कि there is no way that they can recover that particular loan, तो they choose to move on in that case. By moving on, banks erase the record of lending that money and treat it as a loss. This is called the writing of the loan. मतलब bank के खाते में जो भी एंट्री किया हुआ था, मान लीजिए पर्सन ए ने लिया हुआ था 10 करोड़ का loan and person B, uh, number 2 ने लिया हुआ था 50 करोड़ का loan. मान लीजिए पहला ब-, बंदा फर्स्ट, uh, जो है 10 करोड़ का loan वापस नहीं कर पा रहा है, तो बहुत ट्राई किया bank ने लेकिन उस फिर भी loan वापस नहीं कर पाया। लेकिन उसके बाद क्या किया, वो जो एंट्री है particular entry, they remove this, they strike off this entry from the bank ledgers. और ये 10 करोड़ का जो घाटा है वो as, as a loss for the bank show करता है यहाँ पर। इसी को बताया जाता है कि writing of the loans. But यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे देखिए, do note the borrower is never really freed from the money they borrow. तो बोरोवर के, अ, पास जो ऑलरेडी बोरोवर लेके रखे हैं जो the, the loans, वो उन, उनके खाते से loan माफ नहीं हुआ है, बट the loan माफ कहाँ से हुआ है, the bank के खाते से। तो अगर मान लीजिए बोरोवर कभी भी इंडिया में वापस आए, then they will be again penalised for taking the loans and not repaying the payments.
Banks wrote off almost 1.7 lakh crore of loans in the last FY24। तो सोचिए कितना ज़्यादा loan, अ, मतलब Write-Off हो, हो रहा है अभी। एफ वाई ट्वेंटी में हम लोग जानते हैं कि कोविड का टाइम था, तब 2.34 लाख करोड़ सबसे ज़्यादा उसी वक्त, अ, loan write off हुआ था। एफ वाई ट्वेंटी वन में थोड़ा सा कम हुआ है 2.03 लाख, एफ वाई ट्वेंटी टू में 1.75 थोड़ा सा कम हो रहा है, एफ वाई ट्वेंटी थ्री में अचानक बढ़ गया 2.08 लाख करोड़ का loan था। एंड लास्ट ईयर जो एफ वाई ट्वेंटी फोर था वहाँ पर 1.7 लाख करोड़ का loan माफ हुआ है। तो अभी देख लेंगे कौन-कौन सा bank सबसे ज्यादा लॉस किया है due to this write off in the last F Y twenty four. यहाँ पे देखिए as a number value wise, this is the value wise chart. यहाँ पे PNB Punjab national bank, bank सबसे ज्यादा लॉस किया है 18,317 करोड़ का लॉस। तो ये, ये बेसिकली क्यों होता है, बहुत सारे लोग जो रहते हैं बैंकिंग ऑफिशियल्स, वो लोग शायद आइडिया नहीं कर पाते हैं कि ये बंदा सही से रिकवर, loan रिपेमेंट कर पाएगा कि नहीं। Loan दे तो दे देता है, लेकिन उसके बाद तो आइडिया नहीं मिलता इन लोगों के वापस कर भी पाएगा कि नहीं, तो इसीलिए मैक्सिमम लॉस होता है लो-, अ, बैंक्स का। तो PNB is the top one which has written off the highest number of loans, that, that is 18,000 crore का वैल्यू है। उसके बाद यूनियन bank है 18,264, तो क्लोज है काफी दोनों ही। तो मेनली पीएसयू बैंक्स ही है यहाँ पर। देखिए स्टेट bank है 16,000 and Canara bank with 11,000 and private bank भी आ गए यहाँ पे एचडीएफसी bank 11,000, जो कि मैं एक्सपेक्ट नहीं कर पा रहा था कि एचडीएफसी bank भी इस लिस्ट में आएगा, क्योंकि एचडीएफसी का मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, काफ़ी एफिशिएंट है, तो इनका भी नाम यहाँ पे आ रहा है। और यहीं पर write off by percentage of gross NPS, जो जितना भी एनपीएस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है उन नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स में कौन कौन सा कितना ज़्यादा loan write off किया हुआ है वहाँ पर दिखा, ये वाला दिखा रहा है। इंडियन ओवरसीज bank देखिए 106% का loan write off हो चुका है यहाँ पर। सेंट्रल bank में 88% का loan write off हुआ है, आईडीएफसी में 80%, Bandhan bank 81% and RBL with 76% of, of the loan write offs. तो इस वीडियो का मकसद यही था कि, अ, अभी जैसे हमें पता है कि बैंकिंग एंड फाइनेंस का सेक्टर काफ़ी बूम में चल रहा है अभी, और आगे का स-, इसका वैल्यूएशन वगैरह सब कुछ ठीक, ठीक है। एक ही दिक्कत है इन लोगों का, बैंक्स का जो लॉस मेकिंग स्टेटमेंट है, that is the loan write off. ठीक है, अगर ये loan write off ठीक ठाक हो जाता है, इसका नंबर थोड़ा बहुत सुधार हो जाता है, तो बैंक्स का जो रेवेन्यूज है एंड प्रॉफिट्स है और भी ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ सकता है। तो the main hamper situation that this banks are facing is this particular loan write offs. But still हम लोग देख पा रहे हैं कि कोविड के टाइम से एफ वाई ट्वेंटी से काफ़ी नीचे आया है अभी एफ वाई ट्वेंटी फोर को, तो आहिस्ता आहिस्ता there has been a reduction in the loan write offs and we can expect good numbers going forward as well. और उसके साथ ही बैंक्स का परफॉर्मेंस भी अच्छा रहेगा एंड जो बैंकिंग स्टॉक्स है वो भी अच्छा खासा रिटर्न्स बना के देगा इन्वेस्टर्स को। If you got to learn something new from this video, do hit the like button and I'll meet you in the next video. Thank you so much for watching.